जॉल्पो चिले के राज के पीजी कॉलिज में अकिल भारती विध्यारती परशित के कारकरताओं ने ब्रज यूनिवसीटी के 22 चांसलर के खिलाप जमकर पुलरसंकर पुतला धेम किया गया करीज दो गंटे तक चले हंगामे के बाद कॉलिस पुछासन ने विध्यारती उसे समझा इस करमामने को सांत कराया आकिल भारती विध्यारती परशित के परादकारियों ने बताया कि ब्रज बिष्य विध्यारती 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 विध्यारत पहनत कर परिच्छाएं दी थी लेकिन बिस्विध्याला प्रशासन ने चाप्त्रों के हितों के साथ कुठारगात किया है ब्लज बिस्विध्याला का रवया पूरी तरह से बिगण चुका है जब से यूनिवर्सिटी के स्तापना हुई है तभी से घामिली सामने आ रही है व परिच्छ उनिवर्सिटी के वाइस चांसलर का पुतला धेल किया अखिलवार्ती विध्यार्ती परशकत के पदादकारियों ने चेता बनी देते हुए कहा अगर तरकार और विश्विध्याले परिच्छाट्रों के हितों पर ध्याल नहीं दिया तो प्रधेस बरम्या जो प्रिजवीशी उत्याले के द्वारा आज दिन विशंगतियां को ले करके हम में आज उनका फुतला जलाया है वीशी का साथ मैं ये बताया है कि जो चात्र आज दिन यूनिवर्स्टी के चक्कर लगा रहे हैं उनको कोई चात्र पास है उसको फेल गर दे रहे हैं साथ ही जो क्या बोलते हैं आप देख सकते हैं ये कॉंपी है हमारे सामने जिसको कॉंपी को चेक नहीं किया गया अंदर से पर उसका रिजल्ट परणाम उन्होंने दे दिया गया है कहिने कि ये सारी कमिया पर चुछी शुत्याले पर प्रजनिशन निकड़ा करती है और वीची साथ ध्यान ने अगर ये समश्या चात्रों की जल से समाता नहीं किया गया तो एक बीपी इसको ले करके एक उगरांदोलन करेगी जिसकी पूर्ण जिम्मेदारी सरकार की होगी आज अखिलवर्ती विध्यारथी परषद के माध्यम से बीचे साब का पुतला द्हिन किया गया है जिसमें कि आए दिन चात्रों की हो रहा ही समस्चा को ले करके एक तो सबसे बड़ी जो समस्चा है परिक्चा परिक्चा परिणामों में दड़बडी को ले करके किया गया है परिक्या में एक कुस्तक ले आ गई हमारा एक खरकता है उनकी एक पुस्तक ली गई में पूरी आंसर चीट को कहीं चांचा नहीं गया यह पूरा पूरी नम्बर तुझा था. इसको विद्यार्थी बुषद कर दों प्रवार में अंदुलन करें जिसकी पूरज मिदारी सरकार प्रसाथन के होगी सरकार चात्रों के साथ में जो नहीं कर रही हैं एवी पी इसको बढ़ता कता ही नहीं करेगी चात्रों की जो समस्याओं के लिए जो सरकार बैटी है इसको सजग होना पड़ेगा इसी के साथ मैं अपनी वाड़ी को पराम देता हूं जाहिन जाहिन धौलपुर जिला मुख्याले पर पिछले नौ दिनों से डिल्सी की बड़ी हुई रिटों के बिरूद में चल रहा आमजन का धरना मंगलवार को जिला कलटर द्वारा पूरानी दरों पर ही दस्तावेजों का पंजियन करने के लिए किये गए आदेस के बाद समाप्त हो गया उप पंजियन कार्यले के बाहर चब रहे आमजन के धरने के बाद जिला कलटर निहा ग्री ने आदेस जारी करते हुए बताया कि दिनांक 9 सितंबर को ही बायार दरों में धारों की बैटक में उप पंजियन शेकर धौलपुर के संबन में समती द्वारा जो बायार दरों में बिनिता है जिस व्याए से दस्ता बिनांक के पंजियन के जाने में लोगों को परिशानी हो रही है जिला कलटर द्वारा जारी किये गए आदेस में बताया गया है कि बिनिता के चलते उप पंजियक धौलपुर को अभिलम बायार दर निल्दारंक की बैटक में के लिए नि किये गए निल्दिशं हमें बताया गया है कि E阿鉄 मिज़रे उप पंजिय कारियल्य पर प्रभावित नहीं होंगे जिला कलगर द Two機 जारी कियी जाने के बार ऊप पंजिय कारियल्य के बार दल्ना दे रहे आमजन ने अपना दल्ना संगर दिया दौल्पो जिले में चंबल नदी में आये उफांग के बाद नदी में बिच्रण करने वाले जली जीवों का भी हाल बेहाल है गाउं में चंबल का पानी उतरने के बाद जली जीव गाउं में बिच्रण कर रहे हैं आज मंगबार को बसंडाङ थाना इलाके के बरीपुरा गाउं में एक घर में एक मगर्मप्ट गुस गया मगर्मप्ट के गाउं में गुस आने के बाद ग्रामियों में हडकम भुमच गया और इसकी सूचना बन-विबाक्टी टीम को दी गई वहीं बन विवाकी टीम ने दो अन्य जगे रिलीको एरिया और आउसिंपोर्ड कॉलोनी में घर में से रेस्क्यू कर अजगर और दो मुई साप के बच्चे को भी पकड़ा है दोना सापों को पकड़ने के बाद रेस्क्यू टीम ने बन बिहार के जंगल में छोड़ दिया है हम आपको बता देते हैं कि चंबल में बड़े जलिस्तर के बाद गाओं में आई बाड़ के बाद आई दिन मगल मच्चों साहित अन्य जलिय जीवों के गाओं में घुषने की गटनाएं सामने आ रही हैं जिससे ग्रामिलों में भे ब्याप्त है आई कंटोर रूम से सूचना मिली के बरीपुरा गाओं में मगरमच कुषा रहा है जिसके की अरेंजर साहब अपना बनवाली और समस्त रेस्क्यू टीम वहां पर मगरमच को रेस्क्यू किया गर में खुषा हुआ था जो कि लोगवाग निकलने में दिख्कता रही है कि वह भूंका था और लोगवागों पर टूट रहा था तो इसको अच्छी तरह से रेस्क्यू कर राजगाट चंबल में उसको सच्छे तरूप से छोड़ गया और दूसरी सूचना एक रिको अगयाट में छोड़ गया और आवसिंगोर से सूचना मिली थी के घर्मया साब गुषा है तो वहां पर जाके देखा रेस्क्यू किया तो उसमें किया है कि जो दूम की साब होता है यह को बास्यावड भी कह रहे हैं उसको वह मिला उसको रेस्क्यू करके सुरच्छे के रखी हैं कि समय समय कर कंट्रों से आम जनों से जैसे भी सूचना मिलती है हमारी टीम वहां पहुंचती है और जितनी अच्छी तरह से जितनी सई तरह के से हम उसको पूरत पूर्ण से ध्यार रखते हैं और रेस्क्यू करके उसे उसके स्थान पर सुरेक्ष इस्तर पर दिवस की रूट में मनाया गया कारिकरम का सुवारम प्राचार्य बीके कुल्शेष्ट आई डी ऐसी समन्वेग डाक्टर एसके जैन एवं एन एसस प्रवारी डाक्टर हर्यूम सर्मा द्वारा मा सार्दे को मालने अर्पन एवं दीप प्रुजन कर कारिकरम की विधिवत स कारिकरम के प्रथम चरण में संभागियों ने महाविध्यालय परसर से प्लाष्ट के कच्रे को एकित्रित कर स्वच्चता के प्रती जागरूप रहने का संदेज दिया महाविद्याले परसर में संभागियों ने एन एसेस की सोरे जन्ती के अवसर पर पचास पौधों का रोपड किया कताप राचारे प्रोपिसर बीके कुल्चेश्ट ने संभागियों को पौधों के सरण छड़ के सपत दिलाई कारकरम का संचालन, कारकरम अदकारी डाक्टर पुर्चुत तम्लाल ने किया स्रीअग्रसेन सेवा सदन दोहल पुर्मै स्रीअग्रसेन जहनती मौसव सपता के आई तीसरे दिन को खेल दिवस के रूप में मनाया गया सेयोज़क राइस गर्ग ने बताया कि खेल दिवस के दिन हर आयू बर्ग के लिए खेल कूद की विविन पृत्योगताओं का अजन किया गया जिसमें 25 वर्ष ते अधिक के उम्र बाले पृसों के लिए 200 मेकर दोड पृत्योगता है सेय सेयोज़क आजय बंसल ने बताया कि दोड की पृत्योगता मच्वन रोड पर आयजे कराई गई इसमें मुनेश सिंगल ने प्रथम प्रियास गोयल ने दुत्ति एवं रवी गोयल ने तरती इस्तान प्राप्त किया रसा कसीगी पृत्योगता स्रीय अग्रिसान सेवा सबन मेर कराई गई थी जिसमें सबी पृत्योगियों को विविन दलों में बाटकर पृत्योगता संपन कराई गई कोसाद ब्यक्सिपिस्नू सिंगल ने बताया कि इसरी अग्रिसायन जैनती में उसर्व सप्ता के अंतरगत सारी प्रतिवकिताई संपन हो चुकी है 26 सितंबर को सांस किर्थ करकरम होगा जिसमें समाज के बच्चों के दौरा विविन करकरम पृतित किये जाएंगे सर्व समाज की और से प्रथान मेरिज हम्मे जिला कलटन निहा गरी के दौरा नौ महीने के कारकाल में जन्हेत के लिए किये गए एतहासिक उतकिष्क कारियों के लिए सर्व समाज के प्रोतिनिदियों द्वारा स्वागत एवं अविनन्दन समारों का आईएंड किया गया इस दौरान सर्व समाज के प्रति लिद्यों के दोरा 31 किलों की पूल माला पैना कर उनका विम्नेट और स्वागत किया गया इस अवसर पर गोस्वामी समाज के अध्यक्स सुर्यस गोस्वामी जाटर समाज से करवन सिंग, राजपुच समाज से रंज सिंग से सौदिया गोकुल सिंग, अगरवाल समाज से जगनात, अगरवाल कास्त समाज से मान सिंग, मेला कॉंगरेस की उपाद्यक्स रामा देवी, सर्मा पूया सर्मा लक्ष्मी सर्मा गईंदर मुद्गल करशनकांत संदीप एवं सेक्रों लोग को पस्तित रहे